नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। एक बार फिर से बिहार में बाढ़ के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार को झटका लगा है। दरअसल ये झटका Supreme Court की तरफ से लगा है। आपको बता दें कि Chamki Bukhar से निपटने की एक याचिका दायर की गई थी Supreme Court में, जिसमें कहा गया था कि ये पूछा जाए कि आखिरकार जो Chamki Bukhar, जिसे एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम्स यानी कि एईएस भी कहते हैं, उससे सरकार निपटने में कारगर क्यों नहीं है। इसी याचिका पर Supreme Court में आज सुनवाई हुई तो Supreme Court ने बैक टू बैक तीन सरकारों से जवाब तलब कर दिया। आपको बता दें कि केंद्र सरकार, केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार से पूछा गया है कि आखिरकार मौतें क्यों हुई। इसके साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार से भी यह सवाल किया गया है और बिहार के नीतीश कुमार की सरकार भी इसमें शामिल है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार इससे पहले भी फटकार खा चुकी है Supreme Court की और उसकी किरकिरी हो चुकी है, क्योंकि जब सवाल किया गया था कि आखिरकार Chamki Bukhar को लेकर के आप क्या कर रहे हैं, किस तरह की व्यवस्थाएं हैं, आखिर मासूम बच्चों की मौतें क्यों हो रही हैं, तो नीतीश सरकार ने Supreme Court में ये बात मानी थी, हलफनामा दिया था और ये बात मानी थी कि हाँ, हम मानते हैं कि बिहार में स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव है। नीतीश सरकार ने यह माना था कि बिहार में डॉक्टरों की कमी है। नीतीश सरकार ने यह भी माना था कि साफ सफाई के साथ साथ जो नर्स होती हैं उनके भी कई पद जो हैं खाली हैं और भारी मात्रा में खाली हैं। तो फिर एक बार फिर से नीतीश सरकार को झटका लगा है Supreme Court से। ये सवाल किया गया है केंद्र सरकार, यूपी सरकार और बिहार सरकार से कि आखिरकार 50 सालों में 50,000 मौतें कैसे हुई हैं, इसके बारे में आपको जवाब देना होगा। देखने वाली बात होगी कि केंद्र सरकार, बिहार सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार क्या जवाब देती है Supreme Court में। लेकिन ये बड़ी बात है, एक तरफ जहां बिहार में बाढ़ को लेकर के नीतीश सरकार की किरकिरी हो रही है, उत्तर प्रदेश के भी कई हिस्से बाढ़ से परेशान हैं और इस बीच नीतीश सरकार से यह सवाल किया गया है। एक तरफ जहां पर बिहार विधानमंडल के मानसून सत्र की बात करें तो आधा सत्र खत्म हो गया इसी हल्ला हंगामे के बीच कि आखिरकार एईएस पे सरकार इतनी बेशर्म क्यों है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे आखिर इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे हैं, जिम्मेदारी क्यों नहीं लिया जा रहा है। इसके साथ ही साथ जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Muzaffarpur के एसकेएमसीएच अस्पताल पहुंचे थे तो उस दौरान भी उनको भारी विरोध का सामना करना पड़ा। नौबत यह आ गई कि बिहार विधानसभा में कार्य स्थगन प्रस्ताव दिया गया, उसके बाद मंगल पांडे ने जवाब दिया और खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मंगल पांडे का बचाव किया। इसके बाद वो भी फ्लोर पे उतरे और उनको भी विपक्ष के सवालों का जवाब देना पड़ा। बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट थी, लेकिन संक्षिप्त में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जवाब दिया था और ये माना था कि मुझे Muzaffarpur और पहले जाना चाहिए था, वहां के जो हालात हैं वो बद से बदतर हालात हैं और सिर्फ एईएस ही नहीं बल्कि उसके आसपास के जिले के जितने भी क्षेत्र हैं वहां से मरीज भारी तादाद में एसकेएमसीएच पहुंचते हैं। बिहार में लगातार काम किया जा रहा है, लेकिन सर्वे रिपोर्ट की बात कहते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपना भाषण खत्म किया था और उसके बाद विपक्ष का हंगामा, कहा जा रहा था कि असंतुष्ट है नीतीश कुमार के बयान से। अब इस बीच बिहार में बाढ़ को लेकर के किरकिरी हो ही रही है, एरियल सर्वे लगातार जारी है मुख्यमंत्री का, लेकिन सवाल उठाया जा रहा है कि ऊपर से क्या देख लीजिएगा। इन्हीं सब सवालों के बीच में Supreme Court से झटका लगा है नीतीश सरकार को। देखने वाली बात हुई कि आखिर क्या जवाब दिया जाता है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। इसके साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।